के सब इंस्पेक्टर से संबंधित है। टोटल रिक्तियाँ बारह सौ पचहत्तर हैं। इनका फॉर्म हमने पाँच नवंबर तक लिया है और इसकी जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन है उसका डेट डिक्लेयर कर दिया है। सत्रह बारह को हम परीक्षा लेंगे दो पालियों में, क्योंकि कैंडिडेट्स की संख्या बहुत ज़्यादा है, लगभग सात लाख है। वो एक बारह से फर्स्ट ऑफ दिसंबर से अपना एडमिट कार्ड ले सकते हैं। एडमिट कार्ड ईमेल से अपना डाउनलोड कर लेंगे हमारी वेबसाइट से, और किसी को मेल से, डाक से हम एडमिट कार्ड अब नहीं भेजते हैं। कोई भी आयोग अब आजकल नहीं भेज रहा है। होंगी जो लोग एडमिट कार्ड नहीं ले सकें किसी कारणवश, वो चौदह बारह को हमारे आयोग के कार्यालय से दिन में दस बजे से शाम को पाँच बजे तक अपना डुप्लीकेट एडमिट कार्ड ले सकते हैं।
आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए हैं बीपीएसएससी के chairman KS Dwivedi sir, जो पूर्व में डीजीपी भी रहे हैं, परिचय के मोहताज नहीं है। सर ने जब से इस विभाग का कार्यभार संभाला है तब से बहुत सारी चीज़ें जो है उसमें सुधार आई है और सर हर बार जो है वैकेंसी बड़े पैमाने पर तो नहीं, लेकिन छोटे-छोटे वैकेंसियाँ बार-बार आ रही है ताकि लोगों को जो है इसमें मौका मिल रहा है। बात करने की कोशिश करेंगे। सर, स्वागत है आपका News4Nation में। सर, एक सवाल है कि जो हाल ही में बारह सौ पचहत्तर जो दारोगा की वैकेंसी आई थी उसकी उसकी परीक्षा ली जा रही है दिसंबर महीने में, क्या कुछ उसका तैयारी?
हाँ हाँ, ये हमारा विज्ञापन संख्या टू ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री है और ये पुलिस के सब इंस्पेक्टर से संबंधित है। टोटल रिक्तियाँ बारह सौ पचहत्तर हैं। इनका फॉर्म हमने पाँच नवंबर तक लिया है और इसकी जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन है उसका डेट डिक्लेयर कर दिया है। सत्रह बारह को हम परीक्षा लेंगे दो पालियों में, क्योंकि कैंडिडेट्स की संख्या बहुत ज़्यादा है, लगभग सात लाख है। इसलिए दो पाली में सत्रह बारह को परीक्षा होगी, सभी ज़िलों में होगी और उसके छः सौ से अधिक सेंटर हैं। इसका एडमिट कार्ड एक बारह से जारी होगा। जो कैंडिडेट्स हैं वो एक बारह से फर्स्ट ऑफ दिसंबर से अपना एडमिट कार्ड ले सकते हैं। एडमिट कार्ड ईमेल से अपना डाउनलोड कर लेंगे हमारी वेबसाइट से, और किसी को मेल से, डाक से हम एडमिट कार्ड अब नहीं भेजते हैं। कोई भी आयोग अब आजकल नहीं भेज रहा है। तो आजकल परीक्षाओं के बारे में आप जानते हैं, माहौल थोड़ा सा ख़राब है, तो थोड़ा प्रिकॉशन ले रहे हैं।
जी।
जो सेंटर्स पर जैमर है, सीसीटीवी कैमरा भी लगा रहे हैं, बाहर में फ्रिस्किंग कराएंगे, पुलिस मजिस्ट्रेट और सब लोग तो रहेंगे ही जैसा कि है। तो मैं सबसे एक इस बारे में अपार्ट फ्रॉम my arrangement सबसे अपील भी करना चाहता हूँ मैं, जो कैंडिडेट्स हैं उनसे भी, उनके जो फैमिली मेम्बर्स हैं, परिवार है उनसे भी, कि कई बार ठग लोग बहुत ज़्यादा सक्रिय हो जा रहे हैं, झूठे आश्वासन देते हैं, हम करा देंगे, और उस चक्कर में लोग पड़ भी जाते हैं। जैसे अभी पिछली बार जो लीक हुआ तो उसमें कई लोगों के बयान आए कि मैंने पेपर ख़रीदा, पेपर हुआ भी लेकिन पेपर कैंसिल हो गया। तो इससे कोई फ़ायदा नहीं होता है। मैं कहना ये चाहूँगा कि लोग इसमें इंडल्ज ना हो, ना तो फैमिलीज इंडल्ज हों, ना उनके गार्जियन इंडल्ज हों, और कैंडिडेट्स को तो इसमें होना ही नहीं चाहिए, उससे कोई फ़ायदा नहीं होता, नुकसान होता है और दुनिया की तकलीफ़ें और भी बढ़ जाती हैं।
जी जी।
तो ये एग्ज़ाम हमारा सत्रह बारह को है एज you know, और एडमिट कार्ड एक बारह से मिलेगा।
हम्म।
सभी ज़िलों में परीक्षाएं होंगी, दो पाली में परीक्षाएं होंगी। जो लोग एडमिट कार्ड नहीं ले सकें किसी कारणवश, वो चौदह बारह को हमारे आयोग के कार्यालय से दिन में दस बजे से शाम को पाँच बजे तक अपना डुप्लीकेट एडमिट कार्ड ले सकते हैं।
हम्म। निश्चित तौर पे अब तो ऐसा देखा गया है कि जो भी जो एक तरह से कहा जाए कि बच्चे को नौकरी लगा देंगे और पैसे से जो है आपको जोड़ देंगे। अब तो सीसीटीवी कैमरे जितने लगाए रहते हैं और आपने भी यहाँ विभाग से मॉनिटरिंग भी जो है अपने अधिकारियों से जो है कराते हैं सर, ऐसे में तो बचना बहुत मुश्किल हो जाता है वैसे लोगों को।
आ, मुझे लगता कभी भी कोई सक्सीड नहीं किया है, लेकिन ठग तो सक्सेस, उसको तो सफलता उसकी तो हो जाती है, वो तो सक्सीड कर जाता है, वो तो आपको ठग ही लेता है। अगर आपने पैसा दे दिया तो उसका तो काम बन गया, लेकिन एक्चुअली आपको सफलता नहीं मिल पाती है। इसलिए मेरा सुझाव है कि इस चक्कर में नहीं पड़ें, इससे आपको फ़ायदा नहीं नुकसान होने वाला है। बाकी जो हमारा पहला विज्ञापन था एक तेईस, जिसके बारे में पिछली बार आप मिले थे, तो मैंने आपको बताया था कि अक्टूबर में हम रिजल्ट निकाल देंगे, तो उसका हमारा विज्ञापन सत्ताईस चार को आया था और बीस दस को मैंने उसका फाइनल परीक्षा फल निकाल दिया।
जी।
जो अभी आपने एक बात कही कि छोटे छोटे विज्ञापन निकल रहे हैं, इनफैक्ट विज्ञापन मेरे हाथ में नहीं होते हैं, ये वैकेंसीज विभाग विभागों से ही आती हैं और वो जितनी रहेंगी उतनी ही हम विज्ञापित कर सकते हैं और उन्हीं पर हम भर्ती प्रक्रिया करते भी हैं।
हम्म। हम्म। लेकिन बार बार इस विभाग में देखा जा रहा है सर, और भी जैसे हो जैसे हैं, लेकिन इस विभाग में अब हर बार जो है वेट नहीं करना पड़ रहा है बच्चों को, मतलब जैसे कहने का अर्थ है कि तैयारी कर रहे हैं और वो अपने मंजिल की ओर बढ़ रहे हैं सर।
आ, इस बीच में वो मध्य निषेध की रिक्तियाँ दो बार निकली, पिछली बार ग्यारह रिक्तियाँ थीं एक तेईस में, और अभी जो तीन तेईस है जिसके फॉर्म अभी लिए जा रहे हैं आवेदन पत्र, इसमें सिक्सटी थ्री रिक्तियाँ हैं।
जी।
तो ये रिक्तियाँ उनकी इसलिए हैं क्योंकि वो पद ही नए सृजित हुए हैं।
जी।
और मेरे साथ बात यह है कि हमारा आयोग बिल्कुल रिक्तियों को रोकते नहीं, जैसे ही अधियाचना सभी विषयों पर पूरी हो जाती है हम उसको विज्ञापित करते हैं और परीक्षा ले लेते हैं।
निश्चित तौर पे।
सो इसलिए आपको लग रहा है कि जल्दी जल्दी हो रहा है <laughs> बाकी वैकेंसीज ही इतनी आ रही, लेकिन प्रक्रिया तो पूरी करनी पड़ती है। और यहाँ आपको मालूम है सब इंस्पेक्टर रैंक पर थ्री टायर एग्जामिनेशन है, पहले प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन होगा, फिर मेंस होगा और उसके बाद फिर फिजिकल होगा, तब फाइनल रिजल्ट बनता है।
हम्म। बच्चे भी बच्चे भी जो है इस इस विभाग के प्रति या फिर इस फील्ड के प्रति जो है सोच अब बदल रहे हैं। पहले था कि नौकरियां नहीं मिलने के कारण जो है तरह तरह के भावनाएं बच्चों के मन में रहता था, लेकिन अब जो है बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के प्रति भी लोगों की जो सोच है वो बहुत बदली है सर।
आ, मुझे लगता है कि आयोग के प्रति क्या सोच बदलनी है, लेकिन मैं कहना चाहता हूँ बहुत एनकरेजिंग है for the candidates and for youngsters, क्योंकि इतने जल्दी जल्दी मौके आ रहे हैं और प्रिपरेशन सबकी एक जैसी है, एग्जामिनेशन का पैटर्न एक है, तो लोगों के लिए बहुत अच्छे अवसर हैं। निराशा के बजाय बजाय लोगों में आशा होनी चाहिए और आशान्वित उनको रहना चाहिए। एक बार जब हमने किसी चीज़ की तैयारी कर ली, क्योंकि सब लोग पढ़ लिख करके ही आए हैं, सबका अनुभव यही है, जब हमारी एक लेवल की प्रिपरेशन हो जाती है तो हो सकता है किसी कारण बस, क्योंकि वैकेंसीज तो लिमिटेड हैं, सात लाख लोग बैठेंगे और बारह सौ पचहत्तर हमको चुनना है तो बाकी लोगों का नहीं होगा।
जी।
लेकिन आपकी जब प्रिपरेशन एक लेवल की हो जाएगी एक बार, तो आप आसपास की दूसरी वैकेंसीज़ में दूसरे जो विज्ञापन है उनमें भी जब आप अपीयर होंगे तो कहीं ना कहीं आपको सफलता मिलेगी। मेहनत जब आप करेंगे तो आपके पक्ष में परिणाम भी आएगा।
यानी सर सिर्फ बैठे ही नहीं रहते हैं, बल्कि देखते भी रहते हैं कि कहाँ किसकी आवश्यकता है, क्या-क्या ज़रूरत है।
हाँ, मैं तो यही सोचता हूँ कि बहुत अच्छा अवसर है। कई लोगों से मैं बच्चों से बात करता हूँ, ऐसे ही आ, मेरा नेचर है, कभी कोई आ गया कुछ क्वेरी करने तो मैं उनसे पूछता हूँ भाई क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, इसका फॉर्म भर दिया आपने, अभी विज्ञापन निकला नहीं, इसका नहीं भरा, क्यों नहीं भरा, तो मैंने पिछले बार वाले का भरा हुआ है।
जी।
तो मैं लोगों को एनकरेज करता हूँ कि नहीं, ज़रूरी नहीं, क्योंकि वैकेंसीज लिमिटेड है इसमें और कोई बात नहीं है। ऐसा नहीं कि आपने कम पढ़ा है, आपने पढ़ा है, लेकिन सात लाख में से बारह सौ पचहत्तर चुने जाने हैं।
जी जी।
तो आपने जो तैयारी कर ली है, आप कोशिश करो कहीं ना कहीं, क्योंकि कोशिश बेकार नहीं जाएगी, कहीं ना कहीं आपका होगा। आसान्वित रहिए, मेहनत करिए और इधर उधर के जो लोग बरगलाते हैं आपको, उस चक्कर में नहीं पड़िए।
आने वाले समय में
तब है कि माहौल अभी ख़राब हो रखा है, तो मैं आपको ये बात कह ज़रूर रहा हूँ, लेकिन हम लोग अपने स्तर से भी काफ़ी कुछ सतर्कता बरत रहे हैं और इस तरह के प्रिकॉशंस और दूसरे चीज़ें कर रहे कर रहे हैं ताकि ऐसी कोई चीज़ नहीं हो और अच्छे से हमारा एग्ज़ाम बिना किसी कदाचार के, कदाचार मुक्त अच्छा फेयर एग्ज़ामिनेशन, स्वच्छ परीक्षा हम कंडक्ट कर सकें और जल्दी से जल्दी परीक्षा फल दे सकें और हमारे आयोग का भी जिससे नाम हो और लोगों को भी रोज़गार का अवसर मिले और सबको सरकार के प्रति भी कृतज्ञ होना चाहिए कि इतनी इतनी वैकेंसीज दे रहे हैं, इतना मौका दे रहे हैं।
जी। निश्चित तौर निराश न हो, इसके लिए विभाग में आने वाले समय में और भी वैकेंसियाँ जो आएगी।
हाँ, मेरे पास कुछ वैकेंसीज आई हुई थी, वो पुलिस विभाग की तो अभी नहीं है, लेकिन जो एलाइड डिपार्टमेंट्स हैं, होम गार्ड्स वगैरह, उसके तीन चार पदों की वैकेंसीज़ हैं। लेकिन अभी ये नया जो आरक्षण वाला अधिनियम पारित हुआ है, इसके बारे में हम क्लैरिफिकेशन ले रहे हैं कि शायद उसमें हो सकता है कि हमको जो उसके रोस्टर है उसको फिर से क्लियर कराना पड़े। इसमें जैसे ही क्लैरिटी आती है तो हम बहुत जल्दी ही दो तीन विज्ञापन और निकालेंगे।
बहुत बहुत
जी, thank you so much.
तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था चेयरमैन कृष्णा द्विवेदी सर का, जो एक भी इन्होंने जिम्मेवारी को उठाया है, वहाँ बखूबी इन्होंने हंड्रेड परसेंट दिया है और इस विभाग में जब से सर ने जिम्मा लिया है तब से वो पूरी पारदर्शिता के साथ विभाग के तरफ जो है ये अपनी निष्ठा को जो है वह दिखा रहे हैं। इस पर बस इतना ही, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।